नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
यूपी के हाथरस में सत्संग के बाद भगदड़ में मरे 116 लोग। यूपी के हाथरस जिले के सिकंदरा राऊ क्षेत्र में मंगलवार को सत्संग के बाद मची भगदड़ में 116 से अधिक श्रद्धालुओं की मौत हो गई है। 100 से अधिक लोग घायल हो गए। हादसा उस समय हुआ है जब फुलरई मुगलगढ़ी में साकार नारायण विश्वहरि उर्फ भोले बाबा सत्संग समाप्त करने के बाद बाहर निकल रहे थे। हादसे पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, लोस में सभा में विपक्ष के नेता राहुल गांधी, Jharkhand के Cm champai Soren, पूर्व सीएम हेमंत सोरेन व भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने शोक व्यक्त किया है। बता दें, सत्संग के समापन के बाद लोग बाहर निकलने में जल्दबाजी कर रहे थे। भोले बाबा का काफिला निकलने के लिए श्रद्धालुओं को रोका गया, तभी भगदड़ मच गई। सड़क के करीब दलदली मिट्टी और गड्ढे के कारण लोग दबाव नहीं झेल सके और गिरते चले गए। जमीन पर गिरी महिलाओं और बच्चों के ऊपर से लोग गुजरते रहे। हाथरस हादसे पर Cm champai Soren, बाबूलाल, हेमंत सोरेन ने जताया शोक। यूपी के हाथरस हादसे में मौत पर Jharkhand के मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन, पूर्व सीएम हेमंत सोरेन, बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी, गांडे विधायक कल्पना सोरेन समेत अन्य ने शोक जताया है। इन्होंने घायलों के जल्द स्वस्थ होने की कामना की है। सोशल मीडिया एक्स पर Jharkhand के नेताओं ने हादसे पर शोक व्यक्त किया। बता दें, Jharkhand के Cm champai Soren ने यूपी के हाथरस हादसे में मौत पर शोक व्यक्त किया और घायलों के जल्द स्वस्थ होने की कामना की। उन्होंने सोशल मीडिया एक्स पर लिखा है कि उत्तर प्रदेश के हाथरस में सत्संग के दौरान मची भगदड़ में कई लोगों की असामयिक मौत एवं घायल होने का दुखद समाचार मिला है। उनकी संवेदनाएं शोक संतप्त परिजनों के साथ है। ईश्वर से दिवंगत आत्माओं की शांति एवं घायलों के शीघ्र स्वास्थ्य लाभ के लिए प्रार्थना करता हूँ। India ki baithak आज बैठक पर टिकी निगाहें। इंडिया गठबंधन के विधायकों की बुधवार को महत्वपूर्ण बैठक बुलाई गई है। पूर्व मुख्यमंत्री और झामुमो के कार्यकारी अध्यक्ष हेमंत सोरेन की ओर से बुलाई गई यह बैठक राज्य की राजनीति के लिए महत्वपूर्ण मानी जा रही है। ऐसे में इस पर पूरे राज्य की नजरें टिकी हुई है। बैठक से पहले ही सूबे का सियासी पारा चढ़ गया है। चर्चाओं का बाजार गर्म है। मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन के मंगलवार के सभी कार्यक्रम अचानक रद्द कर दिए जाने से भी चर्चाओं को बल मिला है। माना जा रहा है कि विधायकों की मौजूदगी में बड़ा फैसला हो सकता है। इसी बीच पूर्व सीएम हेमंत सोरेन ने मंगलवार की दोपहर को Cm champai Soren से उनके मोराबादी स्थित आवास पर मुलाकात भी की। मुलाकात का आधिकारिक ब्यौरा नहीं मिल पाया है। बैठक में इंडिया गठबंधन में शामिल सभी दलों के विधायकों को अनिवार्य रूप से मौजूद रहने का निर्देश दिया गया। आधिकारिक रूप से बैठक में गठबंधन की चुनावी रणनीति को लेकर विमर्श भी बताई गई है।
सरकार ने कोर्ट में कहा, तीन सप्ताह में भरे जाएंगे रिक्त संवैधानिक पद। Jharkhand में लोकायुक्त, सूचना आयुक्त, मानवाधिकार आयोग समेत अन्य संवैधानिक संस्थाओं के रिक्त पदों पर तीन सप्ताह में नियुक्ति कर ली जाएगी। राज्य सरकार ने मंगलवार को शपथ पत्र दाखिल कर हाई कोर्ट में यह जानकारी दी है। इसके बाद जस्टिस आर मुखोपाध्याय और जस्टिस दीपक रोशन की अदालत ने मामले की विस्तृत सुनवाई के लिए 6 अगस्त की तिथि निर्धारित की। इस मामले में सोमवार को सरकार की ओर से शपथ पत्र दाखिल कर चार से छह सप्ताह के अंदर रिक्त पदों को भरने की बात कही गई थी। इस पर कोर्ट ने नाराजगी जताई थी और कहा था कि इन संस्थाओं के पद तीन से पाँच साल से रिक्त हैं, लेकिन सरकार पदों को भरने के लिए गंभीरता नहीं दिखा रही। अदालत ने सरकार को नया शपथ पत्र दाखिल कर नियुक्ति की अवधि कम करने को कहा है। रांची समेत पूरे Jharkhand में तीन दिन झमाझम बारिश। रांची समेत पूरे Jharkhand में अगले तीन दिन तक मानसून सक्रिय रहेगा। इस दौरान झमाझम बारिश के आसार हैं। संताल के अलावा कोडरमा, गिरिडीह, हजारीबाग, धनबाद, बोकारो में कहीं कहीं भारी बारिश भी हो सकती है। इसके लिए मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी किया है। इधर पिछले 24 घंटे में राज्य में कई जिलों में जमकर बारिश हुई है। सबसे अधिक बारिश सिमडेगा में 108.2 मिलीमीटर दर्ज की गई। मौसम विभाग के अनुसार राज्य के उत्तरी भाग में बिहार और आसपास में एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन कायम है। इससे राज्य में पर्याप्त नमी बनी हुई है। इसके चलते राज्य में बादल छाए हैं और बिहार से सटे Jharkhand की सीमावर्ती जिलों में अच्छी बारिश होने के आसार हैं। राज्य में विभिन्न जगहों पर बारिश होने से तापमान में कमी भी आई है। पीजीटी परीक्षा में धांधली की सीबीआई जांच की मांग पर प्रदर्शन। जेएसएससी पीजीटी प्रतियोगिता परीक्षा में हुई धांधली के विरोध और इसकी सीबीआई जांच की मांग को लेकर भारतीय जनता युवा मोर्चा ने मंगलवार को शहीद चौक से मशाल जुलूस निकाला। जुलूस में शामिल युवाओं ने राज्य सरकार और जेएसएससी के विरोध में नारेबाजी करते हुए प्रदर्शन किया। युवाओं ने जेएसएससी पीजीटी परीक्षा में धांधली के दोषियों पर सख्त कार्रवाई करने की मांग की है। भाजयुमो के प्रदेश अध्यक्ष शशांक राज ने कहा, Jharkhand में लगातार प्रतियोगिता परीक्षा में धांधली हो रही है। राज्य के युवाओं का भविष्य अधर में है। राज्य में हर प्रतियोगिता परीक्षा का रद्द होने का सिलसिला जारी है। रांची महानगर युवा मोर्चा अध्यक्ष रोमित नारायण सिंह ने कहा है कि राज्य का युवा पिछले पाँच वर्ष से ठगा और असहाय महसूस कर रहे हैं। लगातार पाँच सालों से उनके भविष्य के साथ खिलवाड़ सरकार ने किया है। Jharkhand में उत्पाद सिपाही की बहाली पर रोक, एजेंसी चयन का मामला। Jharkhand में उत्पाद विभाग के सिपाहियों की बहाली छह माह से रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन टैग उपलब्ध कराने वाली एजेंसी का चयन नहीं के चलते रुका हुआ है। सिपाहियों की शारीरिक परीक्षा में 10 किलोमीटर की दौड़ होनी है। इस दौरान हर अभ्यर्थी की बांह पर एक खास किस्म का टैग लगाया जाता है, जिसे आर आईडी कहते हैं। इसी के जरिए दौड़ में हर व्यक्ति की मॉनिटरिंग होती है, लेकिन Jharkhand पुलिस मुख्यालय स्तर पर दो बार टैग देने वाली एजेंसी के चयन का टेंडर पूरा नहीं हो सका। तीसरी बार भी टेंडर प्रक्रिया की देरी से बहाली टल गई है। बताया गया है कि दो बार सिंगल विंडर आने से एजेंसी का चयन नहीं हुआ, लेकिन तीसरी बार टेंडर निकलने के बाद एजेंसी के चयन में बाधाएं आ रही है। जानकारी के मुताबिक उत्पाद सिपाही के पाँच सौ तिरासी पदों के लिए पाँच लाख से अधिक अभ्यर्थियों ने फॉर्म भरा है। शारीरिक परीक्षा के लिए पचास पचास हजार के अभ्यर्थियों पर एक बोर्ड बनाया गया जो शारीरिक परीक्षा लेगा। Jharkhand सहायक पुलिसकर्मी रांची पहुंचे, आंदोलन शुरू। Jharkhand सहायक पुलिस प्रदेश एसोसिएशन की ओर से मंगलवार को मोराबादी मैदान में बेमियाद आंदोलन शुरू किया गया। एसोसिएशन के प्रदेश अध्यक्ष अविनाश द्विवेदी एवं सचिव विवेकानंद प्रसाद गुप्ता ने बताया है कि Jharkhand के पड़ोसी राज्य छत्तीसगढ़ में सहायक आरक्षकों के लिए डिस्ट्रिक्ट स्ट्राइक फोर्स संवर्ग गठित कर सेवा अस्थायी कर दी गई। वहीं Jharkhand के सहायक आरक्षक पुलिसकर्मियों की तरह काम करने के बावजूद उपेक्षित हैं। उन्होंने बताया कि छत्तीसगढ़ में सेवा अस्थायी होने के बाद सहायक आरक्षकों का वेतनमान भी निर्धारित कर दिया गया। इसी आधार पर एसोसिएशन राज्य सरकार से 12 नक्सल प्रभावित जिलों में कार्यरत 2200 सहायक पुलिसकर्मियों को Jharkhand पुलिस के आरक्षित संवर्ग में समायोजित करने की मांग की जा रही है। विद्यालयों में पाठ्य पुस्तक पहुंचाने का मामला, तीन दिन में रिपोर्ट देने का निर्देश। Jharkhand के सरकारी विद्यालयों में पाठ्य पुस्तक पहुंचाने के लिए ट्रांसपोर्टेशन राशि नहीं दिए जाने पर शिक्षा विभाग ने नाराजगी जताई है। Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद के राज्य परियोजना निदेशक आदित्य रंजन ने प्रखंड से विद्यालय तक पाठ्य पुस्तक उठाव में होने वाला खर्च शिक्षकों और विद्यालय की ओर से दिए जाने को गंभीर मामला बताया। एसडीपीओ आदित्य रंजन ने रांची और जामताड़ा के जिला शिक्षा पदाधिकारी से तीन दिन के अंदर अपना स्पष्टीकरण देने को कहा। ऐसा नहीं करने पर अनुशासनात्मक कार्रवाई शुरू करने की भी बात कही गई है। इंस्पायर अवार्ड के लिए Jharkhand से पचास हजार आइडिया का लक्ष्य। भारत सरकार की ओर से चलाए जा रहे प्रतिष्ठित इंस्पायर अवार्ड मानक के तहत 2024-25 के लिए Jharkhand से पचास हजार आइडिया लेने का लक्ष्य रखा गया है। शिक्षा विभाग ने नामांकन एक जुलाई से शुरू कर दी है, यह पंद्रह सितंबर तक जारी रहेगी। बता दें, छठी से दसवीं तक के प्रत्येक स्कूल से कम से कम पाँच पाँच आइडिया देने का निर्देश दिया गया है। कहा गया है कि सभी विद्यालय inspire award dot D S T dot G O V dot in पर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। क्षेत्रीय शिक्षा संयुक्त निदेशक दक्षिण छोटा नागपुर प्रमंडल से इंस्पायर अवार्ड मानक की राज्य नोडल पदाधिकारी अलका जायसवाल ने कहा है कि Jharkhand के बच्चों की अधिकाधिक भागीदारी के लिए पचास हजार आइडिया लेने का लक्ष्य है। आइडिया मिलने के बाद ज्यूरी द्वारा चयनित आइडिया को मॉडल बनाने के लिए भारत सरकार की ओर से दस दस हजार रुपये की राशि भी दी जाएगी।
महिलाओं के खाते में 15 तारीख को आएंगे एक एक हजार रुपए। राज्य सरकार द्वारा शुरू की जाने वाली नई योजना मुख्यमंत्री बहन बेटी मई कुई प्रोत्साहन योजना के तहत 21 से लेकर 50 वर्ष की महिलाओं के बैंक खाते में प्रति माह 15 तारीख को एक हजार रुपये की सहायता राशि हस्तांतरित की जाएगी। खाते में राशि जाते ही लाभुक महिला के निबंधित मोबाइल नंबर पर मुख्यमंत्री की आवाज़ में वॉइस कॉल के माध्यम से यह संदेश जाएगा कि योजना के तहत आर्थिक सहायता की राशि उनके बैंक खाते में हस्तांतरित कर दी गई है। कैबिनेट की स्वीकृति के बाद महिला एवं बाल विकास विभाग ने इस नई योजना का संकल्प मंगलवार को जारी कर दिया है। इसके तहत इस योजना का लाभ अंत्योदय अन्न योजना कार्ड, पीला कार्ड और गुलाबी कार्ड, सफ़ेद कार्ड तथा हरा राशन कार्ड धारी महिलाओं को मिलेगा। लाभुक महिला का आधार लिंक बैंक खाता होना अनिवार्य होगा। टीबी के मरीजों को इलाज के साथ पंद्रह सौ रुपये मिलेंगे। टीबी के नए मरीजों के लिए राहत भरी खबर है। राष्ट्रीय यक्ष्मा उन्मूलन कार्यक्रम के नए गाइडलाइन के अनुसार अब नए टीबी मरीज मिलने पर उनके खाते में निक्षय पोषण योजना पंद्रह सौ रुपये जमा किए जाएंगे। सरकार टीबी मरीजों को यह राशि एडवांस में पंद्रह सौ रुपये दे रही है। नए गाइडलाइन के अनुसार इलाज शुरू होने के चौरासी दिनों के बाद दूसरी किस्त के रूप में फिर पंद्रह सौ रुपये राशि खाते में भेजी जाएगी। जिला यक्ष्मा विभाग धनबाद में भी गाइडलाइन पालन शुरू हो गया है। नए मरीजों के लिए खोज अभियान शुरू कर दिया गया है। जिला यक्ष्मा पदाधिकारी डॉक्टर सुनील कुमार ने बताया है कि इससे मरीजों को काफ़ी राहत मिलेगी। पीजीटी नियुक्ति पत्र वितरण कार्यक्रम स्थगित। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने तीन जुलाई को प्रस्तावित स्नातकोत्तर प्रशिक्षित शिक्षकों का नियुक्ति पत्र वितरण कार्यक्रम स्थगित कर दिया है। भाजपा द्वारा दो परीक्षा केंद्र से अधिक अभ्यर्थियों के उत्तीर्ण होने के आरोप लगाए जाने के बाद यह कार्यक्रम स्थगित हुआ है। धुरवा के प्रभात तारा मैदान में प्रस्तावित इस कार्यक्रम में मुख्यमंत्री चंपई सोरेन तीन जुलाई को Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग से अनुशंसित पंद्रह सौ शिक्षकों को नियुक्ति पत्र देने वाले थे। बताया जाता है कि मुख्यमंत्री सचिवालय के निर्देश के बाद विभाग ने इस कार्यक्रम को स्थगित कर दिया। बताते चले कि कई अभ्यर्थी स्नातकोत्तर प्रशिक्षित शिक्षक के परिणाम को लेकर सवाल उठा रहे थे। जमशेदपुर में ग्रामीणों ने घेरा मानगो वन विभाग का कार्यालय। दालमा वन क्षेत्र के वन कर्मियों द्वारा निमडीह प्रखंड के चेलियामा पंचायत के बंधडीह गांव के आदिवासी डाढो सिंह को जंगली सुअर का शिकार करने के मामले में जेल भेजने का मामला गरमा गया है। वन क्षेत्र के सैकड़ों लोग मंगलवार को हरवे हथियार के साथ मानगो स्थित वन विभाग के कार्यालय पहुंचे और जोरदार प्रदर्शन किया। लोग पारंपरिक हथियार के साथ साथ झंडा और बैनर लेकर भी पहुंचे थे। लोगों ने वन विभाग के कार्यालय के बाहर जमकर नारेबाजी की। लोगों ने वहां मौजूद वन पदाधिकारी दिनेश चंद्रा को एक ज्ञापन सौंपा। इन लोगों का कहना था कि दालमा के आसपास रहने वाले आदिवासी और जंगल पर निर्भर हैं, लेकिन अब वन विभाग उनके खिलाफ ही कदम उठा रही है। दालमा के आसपास के गांव निमडी और चांडीला, बोगराम, पटमदा और एमजीएम थाना क्षेत्र के ग्रामीण ने वन विभाग के कार्यालय के समक्ष दालमा वन क्षेत्र प्रभावित संघर्ष समिति के बैनर तले यह प्रदर्शन किया है।
धनबाद डीसी अचानक अस्पताल पहुँची। धनबाद डीसी माधवी मिश्रा मंगलवार को शहीद निर्मल महतो मेडिकल कॉलेज एवं अस्पताल पहुँची। अस्पताल में हर दिन आ रही अव्यवस्था को देखते हुए अस्पताल प्रबंधन से जानकारी ली। डीसी ने सबसे पहले सर्जरी रोग विभाग में पहुंचकर यहां मरीज से मुलाकात की। इसके बाद डीसी शिशु रोग विभाग में पहुँची। यहां पर उन्होंने यह भर्ती बच्चों से बातचीत की। मौके पर उपस्थित अस्पताल के प्राचार्य सह अधीक्षक डॉक्टर ज्योति रंजन प्रसाद से व्यवस्था में सुधार करने का निर्देश दिया है। धन्यवाद।